उत्तर प्रदेश के firozabad जिले के सिरसागंज नगर में गांधी मंडी स्थित सब्जी मंडी में बनी सब्जी की अस्थायी दुकानों में अचानक आग लग गई। आग लगने से अस्थायी सब्जी की दुकानों का सामान जलकर राख हो गया। वहीं सूचना मिलने पर मौके पर पुलिस और फायर ब्रिगेड की गाड़ी पहुंच गई और आग बुझाने में जुट गई। काफी मशक्कत के बाद आग पर काबू पाया गया और आग की लपटों को देख आसपास के लोग भी मौके पर पहुंच गए। सिरसागंज चेयरमैन ने बिजली के शॉर्ट सर्किट से आग लगने को बताया है। फिलहाल आग लगने के कारण अभी स्पष्ट नहीं हुए हैं। मौके पर पहुंचे चेयरमैन सोनी शिव हरे पीड़ित फट लगाकर सब्जी बेचने वालों ने बताया यह आग किसी के द्वारा लगाई गई है। firozabad से राजेश कुमार शर्मा की रिपोर्ट, SKH news.
अनुमान है आपको?
अभी थोड़ी देर पहले सूचना मिली थी कि यहाँ कुछ हमारे जो फल विक्रेता हैं, सब्जी विक्रेता हैं, उनके फलों पर अचानक ही कोई शॉर्ट सर्किट के द्वारा आग लग गई, जिसमें उनकी जो रोज़मर्रा की ज़रूरतें की चीज़ें, जो सब्जियां होती थी, वो रखी हुई थी। आग ने एक भयंकर रूप लिया और उस भयंकर रूप से एक करीब मैं समझता हूं कि 40 से 50 मीटर का दायरा जो रहा है उसमें भयंकर रूप से आग लगी।
जी।
उस अल्प सूचना के आधार पर तुरंत फायर ब्रिगेड को सूचना की गई मेरे द्वारा, और फायर ब्रिगेड के द्वारा यहाँ आके और स्थानीय लोगों के सहयोग से उस आग पर काबू पाया गया है।
लगभग कितना कितना नुकसान अनुमानित आप आंक रहे हैं?
देखिए, अगर आकलन की बात की जाए तो इस आकलन के बारे में अभी हम कुछ नहीं कह सकते हैं। जो स्थानीय हमारे सब्जी विक्रेता हैं, सुबह अभी जो भी रहा वो स्थानीय यहाँ मंडी वासियों के सहयोग से और हमारे पत्रकार बंधुओं, पुलिस और फायर ब्रिगेड के सहयोग से जो कुछ भी किया गया है, ये उसी के सहयोग से इस आग पर काबू पाया गया है।
फायर ब्रिगेड की गाड़ी कितनी देर में आ गई?
मैं समझता हूँ, मैंने जो सूचना, मेरे पास जो सूचना आई थी उसके में से मुश्किल से 5-7 जो दूरी लगती है उसी दूरी के अंतराल में 7, 8, 10 मिनट के यहाँ अंतराल में फायर ब्रिगेड यहाँ पहुँच चुकी थी और आग पर काबू पा लिया गया है।
जी।
और स्थानीय जो हमारे सब्जी विक्रेता हैं, जो हमारे दुकानदार हैं, उनके सुबह उसी के आधार पर, जानकारी के आधार पर ये आकलन हो सकता है कि कितना यहाँ पे लॉस हमारे फल विक्रेताओं का हुआ है। उसके आकलन के बारे में हमें सुबह ही जानकारी हो पाएगी।
धन्यवाद।